भाईयों और भेनों याद रखिए 21 वी सदी के दो दसक चले गए हैं अटल जी ने कॉंगरेस को 2004 में 8 प्रतिशत की दर से विक्सित होता भारत उनको सुप्रत किया था और वो भी एक अर्थजास्त्री प्रदान मंत्री को सौपा था अगर कॉंगरेस ने अपने 10 साल के शासन में अटल जी ने जो गती रखी थी जिस वुँचाई पर अटल जी देश को ले जा रहे थे कुछ ना करते अगर उसको बनाए रखते शिर्प बनाए रखते तो आज 10 साल में देश कहां से कहां पहुँच जाता लेकिन ये लोग देश की विकांदर अटल जी जहां छोड़ते के गए थे उससे आधे पर लाके अटक गए थे पांच प्रतिशत पर ले आए अगर आज प्रतिशत भी 10 साल बनाए रखा होता तो आज देश की कई समस्याएं समाधान करने का हमें आउसर मिलता इतना ही नहीं अपने शाथन में महंगाई को भी इन लोगों ने दो अंकों में याने करीब करीब दोस प्रतिशत के दर से डबल डिजिट महंगाई कर दी थी अटल जी ने छोड़ा वहीं से दस साल में बरबाद किया और फिर भी 2014 में नए सिरे से मेहनत करना मेरे काम पर आया ऐसा गड़ा करके गए थे उसको भरने की मैंने आकर के शुरुआती पांच वर्ष के प्रायक्सों के बाद अब फिर विकात दर आगे बड़ी है और महंगाई दर कम करके हम पहले के मुकाबले आदे से भी कम पर महंगाई ले आए है